हेलो दोस्तों, वेलकम बेक टो एफ्स की दुनिया यूटॉप सनल, दोस्तों अगर आप आपके फून में वाट्स अप यूज़ करते हों, तो आज मैं आपके सामने टॉप टेन वाट्स अप का ऐसे ट्रिक लेके आए हूँ, जो आप रोजाना वाट्स अप यूज़ करते हो आपका ही इस यूटूप सनल एप्स की दुनिया में, दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त, आपका भाई आसिफ, तो बिना डेमिश करें चलो देखते हैं, लेट्स गेट स्टाड़ेट तो दोस्तों वाट्स अगर यूज़ करते हो न तो इस वीडियो को बिलकुल बिना इसकिप करके, बिलकुल लाश्ट तक देखना, अगर आप वाट्स अप यूज़ करते हो रोज, तो आपको यूज़ करने में और भी मज़ा आएगा, तो दोस्तों ये 10 ट्रिक बताने से पहले एक रिक्वेस्ट करता हूँ, जो वीडियो देख रहे हो, आपको इसी कुछ में पहले वीडियो को लाइक करते हैं, और सेनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो जल्दी से सब्सक्राइब करके, इसके साथ बैल आएगा, और वाला बैल पर आपको दबा के रखते हैं, और दोस्तों जो वीडियो देख रहे हो, simply नीचे add a public comment आएगा, add a public comment में आपको simply यहाँ पे प्यारा सा comment करते हैं, new top 10 फिल लिख देना है, whatsapp फिल लिख देना है, tricks, ठीक है, यह एक comment आपको करना है, new top 10 whatsapp tricks, जैसे दोस्तों comment कर दोगे, फिर आपको मैं बताता हूँ, सबस पे अगर कोई mobile मांग रहा है, तो उस टाइम मना नहीं कर सकते हो, लेकिन आप mobile देने से घब रहाते हो, काश आपका कोई personal chart बगरा, जो आपकी girlfriend से होती है, वो देखना ले, क्योंकि यह हर किसी का personal chart बगरा होता है, तो इसके लिए आप क्या करते हो, mobile को lock लगाते हो, फिर देते हो, लेकिन lock खुलने के बाद तो WhatsApp खुल लेगा, तो इसके लिए simply आपको एक lock लगाना है, यह number 10 trick है, simply 3 follow stop में click करना है, simply setting में जाना है, और फिर account में जाना है, जाने की बाद simply privacy में जाना है, फिर आपको निश्या आ जाना है, फिर fingerprint lock जो है, यह disable रहेगा, आपको enable कर होगे, जो आपका phone में fingerprint lock, अगर display पर है, तो display पर कर देना है, अगर back side में है, तो back side में इस तरफ से कर लेना है, और फिर यहाँ पर immediately में रख लेना है, और इस से अभी होगा क्या, अब बिना tension से, अगर कोई आपका mobile मांग रहा है, तो आप mobile दे दो, कोई भी अगर WhatsApp में आ अंगले लगाता हूँ, और यह देखो, खुल जाएगा, तो यह number 10 trick था, यह भी जबरदस trick है, अभी जो number 9 trick है, वो है दोस्तो, आपको कभी बार-बार कोई ना कोई गरूप में डाल देती, जैसे मेरे एक group है, यह हर बार कैसे कैसे group में कोई ना कोई डाल देते हैं, मतलब group में, आपको बीना पूछ के group में डाल देते हैं, कोई भी गंदा फोटो, गंदा वीडियो आ जाता है, किसी के सामने gallery open करने में शरम लगते हैं, तो दोस्तो, यह करने के लिए, यह आपके अलावा, मतलब आपके permission के अलावा, कोई भी आपका number को group में डाल सकता है, तो इस three full stop में click करोगे, फिर setting में चले जाना है, फिर आपको account में click करना है, कर दिने की बाद simply privacy में click करना है, फिर नीचे आ जाना है, और यहाँ पर simply groups का option रहेगा, इसी groups में आपको click करना है, जैसे groups में click करोगे, तो यहाँ पर आएगा, who can add me to groups, मतलब कौन आपको add कर सकता है, मत मतलब, फिर आपको करना क्या है, देखो my context आएगा, फिर my context expect आएगा, अगर everyone दे दोगे, तो कोई भी आपका group में डाल लेगा था, आपका number, add करते क्या, तो आपको करना क्या होगा, my context expect, इसमें click करके, यह सारा का सरा, इसमें click करोगे, तो select हो जाएगा, select हो जाने की 45 contact मेरे phone में save है, और यह 45 contact जितना भी बंदा है, उसके अलवा, कोई भी save नहीं, मतलब, सिर्फ वो ही, उसके अलवा, कोई भी save नहीं कर सकता है, सिर्फ वो ही save करने के कोशिश करेगा, तो मुझे message आएगा, कि आप इस group में join होना चाहते हो कि नहीं, तो यह कर लो, यह भी क किसी के साथ अगर personally chart कर रहे हो, तो वो chart अपने आप ही delayed हो जाएगा, वो कैसे करना है, मतलब, किसी आप girlfriend से बात कर रहे हो, कोई personal बाते वगरा कर रहे हो, तो उस time अगर आप चाहते हो, कि वो chart अप delete कर देने के लिए, मतलब, अगर आपने delete करने के लिए भूल गया, तो आ करने के लिए simply three full stop में click करना है, फिर setting में click करना है, फिर account में click करना है, simply फिर privacy में click करना है, फिर नीचे आना है, फिर यहाँ पर default message timer, यह आपका इस तरफ से off रहता है, फिर आपको 24 hour कर दना है, और यह 24 hour जैसे कर दोगे, तो क्या होगा 24 hour के अंदर जो भी आप chart अगरा कर यहाँ पर आप क्या करते हो, simply whatsapp का status लगाते हो, आप चाहते हो कि whatsapp status सिर्फ आपकी boyfriend को लगाए, या आप चाहते हो कि आपका whatsapp status हर कोई देखे, आपके मम्मी, आपके पाप, आपके भाई के आलावा हर कोई देखे, वो setting भी कर सकते हो, अगर आप चाहते हो कि आपका profile जो फिर यहाँ पर हो, can see my personal info, इस तरफ से last day रहेगा, आपको अगर everyone रहता है आपका, तो आप अगर everyone करोगे तो क्या होगा, जब भी आप रात में कभी online पर आओगे whatsapp में, तो आपको घर से पता चल जाएगा, कि आपका last day दिखाएगा, तो आपको इसलिए चुप चुप के whatsapp में message करने के लिए आपको nobody में click कर देना है, जैसे nobody में click कर दोगे फिर आप whatsapp में, दिन में, रात में, जब भी online आओ, किसी को पता ही नहीं चलेगा, और कब offline जाओगे उसको पता ही नहीं चलेगा, फिर profile photo यहाँ पर देख सकते हो, जो कि आप किसी को अगर आपका profile photo नह फिर है about, about तो जैसे आप लिखते हो, वो इतना important नहीं है, फिर status, status है main, status में click करना है, कर दने की बाद आपका, आप क्या करते हो, my context पे लगा के रखने से क्या होता है, आप, आपका whatsapp का status जैसे लगाते हो, कोई, my context मतलब, आपके contact list में जितने लोग है, हर कोई आपका status द जो आप उसको आपका whatsapp status नहीं दिखाना चाहते हो, तो दो number पे click करना होगा, जैसे मैंने तीन लोग को करके रखा है, brother, mama, papa, क्योंकि कभी-कभी मैं girlfriend की photo लगा देता हूँ, तो उन लोग मतलब, अगर देख लेगा, तो मुझे तरह पीटा होगी, तो इसलिए मैं हटा के रखा इन तीनों को, तो आप इस तरह से जिस जिस को नहीं दिखाना चाहते हो, उसको बस select करना है, इस तरह से select करके फिर इस तरह से write कर देना है, ठीक है, और फिर तिसरा आता है, only share with, मतलब अगर आप सिर्फ आपकी girlfriend है, आपकी 2-3 girlfriend है, सिर्फ एक एक girlfriend को impress करने के लिए आप status लगाना चाहते हो, सिर्फ only with, मतलब सिर्फ उसी को दिखाना चाहते हो, तो only share with, जिस girlfriend की जो नहीं नाम है, जिस boyfriend की जो भी नाम है, उसी साब से अब उसको impress कर सकते हो, फिर दन कर लेना है, तो यह था number 7 setting, यह काफी जबरदस्त setting था, और अभी number 6 जो setting है, वो है दोस इतना मिनिट में, मैंने status तभी तुरंत ही देख लिया था, ज guideline, status देख लिया, इस्ट देख लिया, इस्ट देख लिया, लेकिन उसको पता इनी चला, कि मैंने उसका status देख लिया, तो यह setting आप आपके phone में भी कर सकते हो, आप किसी कबी what's up status देखोगे, उसको पता भी नी चलेगा तो इसके लिए आपको करना कि है Simply three full stop में क्लिक करना है करने की बाद Simply setting में जाना है जाने की बाद जाने की बाद यहां पर रहता है तो आपको यह off कर दिना है बस ठीक है और यह off जैसे कर दोगे फिर आप बिंदास अब किसी का भी इस्टेटास देखो उसको पता ही नहीं चलेगा कि आपने उसका इस्टेटास देखे लिया है तो यह था नमबर 6 setting और अभी नमबर 5 setting वो जो है यह बहुत important है आपके लिए especially email आया हूँ जो कि दोस्तों कभी-कभी आप mobile देते हो किसी को और कभी-कभी घर पे ऐसे होते हैं ऐसे situation आते हैं जो आपको बलते है तरह WhatsApp खोल के दिखा उस time आप WhatsApp तो खोल देते हो लेकिन अगर आप किस अगरा करते हो तो इस तरह से आ जाता है तो यह नमबर 5 setting है आपको करना क्या है ध्यान से देखो यह setting क्या करना है simply जैसे मेरे girlfriend पिंकी मैं इसमें क्लिक करके रखता हूं फिर यह जो crossing में जैसे क्लिक करूंगा देखो यह पिंकी यहां से गायब हो गया चार्ट से और यह च बगर नहीं करता हूं अब इसे दिखा सकते हो लेकिन आपको पता है कि यह आपने चुपा दिया और यह कहां मिलेगा simply यह जो और सिप्ट का option देखो इसमें आपको क्लिक करना है फिर जैसे यहां पर देख सकते हो इसमें जैसे यहां से आप चुप चुप के उसके साथ बा पर फाइब सेटिंग् यह भी सेटिंग काफी जबरदस्त था और अभी नंबर फोर सेटिंग है वो है दोस्तों कभी-कभी बहुत लोग ऐसे हैं जो इंग्लिश भावासा अच्छे से समझ भी नहीं आता है और इंग्लिश में मतलब लोग है इंग्लिश बोलनी पाता है उ उस टाइम WhatsApp में अब एक सेटिंग कर सकते हो जिस सेटिंग की मदद से मतलब WhatsApp में हर भाषा अपनी भाषा में कर सकते हो तो इसके लिए सेटिंग में क्लिक करना होगा फिर सेटिंग में क्लिक करना होगा फिर चार्ट में क्लिक करना होगा फिर नीचे आ जाना होगा फिर एप देख सकते हो फोन से लिंग्वेस इंग्लिश रहेगा फिर आपका जो भी लिंग्वेस है जैसे हिंदी है बंगला है फिर मराथी है फिर एराबिक है फिर गुजराथी है तेलेगू है मलालेम है जो भी आपको देना साथ हो अगर मैं यहाँ पर आभी हिंदी कर लेता हूं मेर मैं English ही कर लेता हूँ simply chats में जाके अभी phone language यह की बाशा मैं English कर लेता हूँ और English कर लिया देख सकते हूँ तो यह जो setting है यह था number four setting जो की language का अभी number three जो setting है वो है दोस्तो कभी-कभी ऐसे होता है जो आपका personal chart होते हैं आप चाते हो वो चार्ट कभी डिलेड ना हो उसके लिए आप क्या करते हो शायद आप मूबाइल को बचा के रखते हो लेकिन अगर बाइसे ना हो अगर आपका phone चूरी हो गया या गुम हो गया उस क्योंकि आपको लगते हैं वो चार्ट दुबारा नहीं मिलेगा लेकिन दोस्तों आज मैं आपको यह जो number three setting है एक ऐसे setting है जो आपका phone अगर कोई चुड़ा भी लेगा या गुम हो जाएगा फिर दूसरा नया phone लेके आपको बस email ID up अगर लोगिन करना है फिर वाट्च सब्सक्राइब चालू करना है फिर स्यासरा पतव करना होगा करने के बाद simply यह पर जैसे Google account आपको Google account में click करके जो भी आपका Google account देना है वह हमेशा के लिए आप कर रहेगा तो इसमें click करके Google account select करना है करने की बाद simply फिर backup Google drive यहाँ पर आपको daily कर देना है जो कि अपने आप बेक अप होता रहेगा मतलब फिर आपको बेक अप में क्लिक कर देना होगा एक बर और जैसे क्लिक कर दोगे कर देने के बाद आपका जितना भी चार्ट है आपका जितना भी चार्ट होता जाएगा काफी जवदस्ती है, नमबर टू सेटिंग था, जो कि ठीक है, सुरी, नमबर टू सेटिंग था ये, और अभी जो नमबर टू सेटिंग है, वो है दोस्तो, जैसे कभी-कभी ऐसे होता है, जैसे मैं यहाँ पे देख सकते हो, प्रिया, जो कि यह में दूसरी गल्फरेंट है, और यहाँ भी, यह देखो, प्रिया से जो भी मेरा बात होता है, और उसमें, देखो, यह देखो, इसमें कैसे उसकी फोटो देख सकते हो, मतलब दोनों, बेग्राउंड में मतलब फोटो लगा लिया, फिर इस तरह से अगर मैं पिंकी से बात करता हो, तो पिंकी से यहाँ करता हुए इसका फोतो लगा लेए इसी तरह से वर्तसप सिर्फ चार्ट में कैसे बेग्राउंन बोड़ा सकते हो इस चार्ट में है हर चार्ट में करता हू नाॉयर्मिल EScoat yeah अगर में दूसरा चार्टट ऑन करता हूं यह भी नाॉर्मलिय्ट dresses लेकिन में जैसे पिंक चार्ट को आपिन करता हूं तो देखो बैग्राउंड में यह है तो आप भी अगर चाहती हो बदलने के लिए कैसे बदलोगे जैसे मैं इस girlfriend में क्लिक करता हूं और profile अभी बदलोंगा बैग्राउंड तो इसकी लिए करना क्या है तो यह फोटो लगाना चाहती हो जैसे मान के चलो यह फोटो लगाऊंगा तो यह फोटो इस तरह आएगा फिर आवी मैं और दूबारा दूसरा चाड़ अलग है यह देखो सिर्फ इसी गल्फिर्ण की इस तरफ से बेक्ग्राउंड में फोटो इस तरफ से लगा सकते हो यह भी काफी जबरदस अच्छा ट्रिक है और अभी नमबर वान जो सेटिंग है यह बहुत ही जबरदस सेटिंग है यह बहु कि मैं यहां पे मैसेश करता हूँ हाई यह देखो एक मैसस आया है और टंक घरके यह मैंशनक आ गया लेकिन यहां पे जो वाटसइब मारें जैसे मैं दूसरा फून में किसी बॉइःफन . से चार्ड कर रही है तरबंग करिया तरब बीना सेंधिंग कर सकते हो दीजें मतलब घर पर पता भी नहीं चलेगा कि आप WhatsApp पर टाइपिंग कर रहे हो तो इसके लिए यह सेटिंग करने के लिए 3Full Stop में क्लिक करना है सिंपली सेटिंग में क्लिक करना होगा फिर यहाँ पर मैं मैसेश भेज दिया और यह आवाज भी नहीं आया ठीक है यह देखो देख सकते हो यह देखो मैसेश की आवाज भी नहीं आया तो यह था आज का टॉप टेन वाट्सअब ट्रिक्स तो आपको कौन सा ट्रिक सबसे ज़्यदा पसंद आया आप मुझे बताना और इसका पार्ट टू भी आएगा तो आपको मुझे कोमेंट बुक्स पे ज़रूर बताना कौन सा ट्रिक पसंद तो दोस्तो जैसे कि